हेलो दोस्तों दोस्तों ICICI prudential mutual fund house अपना एक नया Nfo लेकर आया है ICICI prudential FMCG ETF के नाम से। तो दोस्तों Nfo क्या होता है सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूं। तो जैसे कोई कंपनी जब अपने आप को नया मार्केट में लिस्ट करती है तो वो अपना आईपीओ लेकर आती है, वैसे ही जब कोई mutual fund हाउस अपना कोई Etf या फंड लेकर आता है तो वो एक Nfo लेकर आता है। और यहां पर आपको एक चीज याद रखनी है कि जब भी आप किसी आईपीओ में पैसा लगाते हैं तो वहां पर लिस्टिंग गेन्स होने के आपके चांसेस होते हैं, ऐसा कुछ Nfo में इन्वेस्ट करके आपके साथ नहीं होता। अब दूसरी बात होती है कि Etf क्या होता है। तो दोस्तों exchange traded funds भी थोड़ा mutual fund जैसे ही होते हैं, बस यहां पर फर्क कुछ ऐसा होता है कि Etf भी सिर्फ इंडेक्स में ही पैसा लगाता है और पैसिवली पैसा लगाता है, लेकिन Etf को खरीदने के लिए आपको एक ब्रोकर के थ्रू अकाउंट खुलवाना जरूरी होता है। यहां पर आप mutual fund की हाउस की वेबसाइट पर जाकर डायरेक्टली नहीं कर सकते हैं Etf में इन्वेस्ट। तो इस चीज का आपको ख्याल रखना है अगर आप इस Etf में इन्वेस्ट करने के बारे में सोच रहे हैं। तो आइए दोस्तों अब डिटेल में देख लेते हैं इस Nfo की डिटेल्स को।
तो दोस्तों सबसे पहले इस Nfo की कुछ बेसिक डिटेल्स के बारे में अगर हम बात करते हैं तो 20 जुलाई से ये Nfo ओपन हो चुका है सब्सक्रिप्शन के लिए और 2 अगस्त तक ये ओपन रहने वाला है। और अगर आप एंट्री या एग्जिट लोड की बात करते हैं तो कोई एंट्री या एग्जिट लोड यहाँ पर नहीं लगता है। और अगर आपको इस Nfo में इन्वेस्ट करना है तो आपको कम से कम वन थाउजेंड रुपीज़ से यहाँ पर शुरुआत करनी होगी और निफ्टी एफएमसीजी टीआरआई इसका बेंचमार्क इंडेक्स रहने वाला है। अब दोस्तों यहाँ पर दो चीजें इंपॉर्टेंट हो जाती है, एक तो Etf क्या होता है और दूसरा ये जो निफ्टी एफएमसीजी इंडेक्स है ये क्या चीज है। तो सबसे पहले अगर मैं क्विकली आपको Etf के बारे में बताऊं तो दोस्तों Etf भी थोड़ा इंडेक्स फंड जैसा ही होता है कि ये किसी एक पर्टिकुलर इंडेक्स में अपना मेजर पैसा इन्वेस्ट करता है। लेकिन यहाँ पर आपको समझने वाली बात है कि इंडेक्स फंड और Etf में बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस यहाँ पर एक चीज़ में ये रहते हैं कि ये जो Etf का प्राइस है वो शेयर प्राइस की तरह रेगुलरली पूरा दिन फ्लक्चुएट होता है। वहीं जो इंडेक्स फंड या mutual funds होते हैं उसका प्राइस सिर्फ डे एंड पर एनएवी उसकी चेंज होती है, ये आपको ध्यान रखना है। दूसरा जो Etf होता है उसको आप सिर्फ ब्रोकर के थ्रू ही परचेज कर सकते हैं, डायरेक्टली एएमसी से परचेज नहीं कर सकते हैं। वहीं जो एक इंडेक्स फंड या mutual fund होता है वहां पर डायरेक्ट और रेगुलर प्लान की भी आपके पास दो अलग-अलग ऑप्शंस यहां पर रहती है। और Etf में जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम फेस करने को मिलती है इन्वेस्टर्स को वो लिक्विडिटी की मिलती है, क्योंकि ये स्टॉक की तरह चेंज होता है। तो यहाँ पर जरूरी नहीं है कि आप किसी भी Etf को बेचने जाएं और आपके पास सेलर मौजूद हो, तो ये चीजों का आपको ध्यान रखना है अगर आप Etf में इन्वेस्ट कर रहे हैं। अब दोस्तों दूसरी बात आती है कि एफएमसीजी इंडेक्स क्या चीज है। तो दोस्तों यहां पर सबसे पहले हम समझते हैं कि एफएमसीजी सेक्टर क्या होता है। तो दोस्तों एफएमसीजी सेक्टर का फुल फॉर्म होता है फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स। तो वो कंज्यूमर गुड्स जो रिलेटिवली छोटी कॉस्ट के होते हैं और जिनकी शेल्फ लाइफ भी काफी कम होती है वो यहाँ पर एफएमसीजी सेक्टर में कवर होते हैं। जैसे कि Milk, groceries, medicine, package foods, इस टाइप के जितने भी कंज्यूमर गुड्स होते हैं वो एफएमसीजी में कवर होते हैं। ये आपको चीज ध्यान रखनी है। जैसे कि कार्स भी एक कंज्यूमर गुड है लेकिन वो यहाँ पर कवर नहीं होता है, आपको ये चीज यहाँ पर ख्याल रखनी है। काफी सारे लोग कंफ्यूज होते हैं एफएमसीजी सेक्टर को लेकर। अब दोस्तों अगर हम बात करते हैं एफएमसीजी इंडेक्स की, तो यहाँ पर एफएमसीजी इंडेक्स जो है निफ्टी का वो लॉन्च हुआ था 22 सितंबर 1999 में और इसकी जो बेस डेट है वो जनवरी 1996 है। और ये जो इंडेक्स है ये रीबैलेंस किया जाता है सेमी एनुअली और इस इंडेक्स में सिर्फ 15 कंपनीज यहाँ पर मौजूद हैं। तो आपको ये चीज ध्यान रखनी है कि ये जो इंडेक्स है काफी कंसंट्रेटेड इंडेक्स है, सिर्फ 15 कंपनीज जो एफएमसीजी कंपनीज हैं वो इस इंडेक्स में मौजूद है। और अगर मैं आपको टॉप 10 कंपनीज बताता हूं इस इंडेक्स की, तो सबसे ज्यादा एलोकेशन हिंदुस्तान लीवर्स का है यहाँ पर 29% के आसपास, उसके बाद आईटीसी 23%, उसके अलावा Nestle India, Tata consumer, Britannia, Dabur, Godrej consumer, Marico, Jubilant food और कोलगेट जैसी कंपनीज यहां पर इसके टॉप 10 कंपनीज में दिख रही हैं। तो दोस्तों एफएमसीजी इंडेक्स थोड़ा रिलेटिवली रिस्की हो जाता है क्योंकि यहां पर सिर्फ 15 कंपनीज हैं, जिसमें से भी आप देखेंगे कि 50% का एलोकेशन सिर्फ दो कंपनीज को यहां पर मिल रहा है, एचयूएल और आईटीसी। तो काफी ज्यादा रिस्की हो जाता है अगर आप एफएमसीजी इंडेक्स में इन्वेस्ट करने के बारे में सोच रहे हैं। अब दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट बात यह आती है कि एफएमसीजी इंडेक्स ने रिटर्न कैसे दिया। तो दोस्तों सबसे पहले अगर हम इसकी कैलेंडर ईयर वाइज रिटर्न को कंपेयर करते हैं निफ्टी 50 इंडेक्स से, तो यहां पर एक अच्छी बात यह है कि पिछले कई सालों में एफएमसीजी इंडेक्स ने निफ्टी 50 इंडेक्स को काफी बीट किया है। लेकिन यहां पर आपको देखने वाली बात है कि पिछले 3-4 सालों में जो एफएमसीजी इंडेक्स है वो इतना खास परफॉर्म नहीं कर पा रहा है। अगर हम 2020 में देखते हैं तो एफएमसीजी इंडेक्स ने 14% की रिटर्न दी है, निफ्टी 50 ने 16% की। लेकिन यहां पर देखने वाली बात है कि 2019 में इसने सिर्फ 0.5% की रिटर्न दी थी, वहीं निफ्टी 50 ने 13% की रिटर्न दी थी। हालांकि 2018 में इसने 16% की रिटर्न दी थी जो कि काफी अच्छी थी। तो अगर हम पिछले 3-4 सालों में देखते हैं तो FMCG index in comparison to Nifty 50 perform नहीं कर पा रहा है। हालांकि 2010, 11, 12 यहां पर आप देखेंगे तो ये काफी अच्छा परफॉर्म कर रहा था, काफी कॉम्प्रिहेंसिवली ये निफ्टी 50 को बीट कर पा रहा था। लेकिन अभी पिछले 3-4 सालों में एफएमसीजी इंडेक्स निफ्टी 50 को बीट नहीं कर पा रहा है। वहीं दोस्तों अगर हम ओवरऑल रिटर्न्स पे भी यहां पर बात करते हैं तो अगर हम पिछले एक साल में देखते हैं, पिछले एक साल में निफ्टी 50 ने 54% की रिटर्न दी है, वहीं निफ्टी 50 एफएमसीजी इंडेक्स ने 23% की ही रिटर्न दी है। वहीं दो सालों में भी यहां पर आप देखेंगे तो निफ्टी 50 ने 17% के आसपास की रिटर्न दी है, वहीं एफएमसीजी इंडेक्स ने 12.4% की। उसी तरह 3 और 5 सालों में भी निफ्टी 50 इंडेक्स को बीट नहीं कर पाया है एफएमसीजी इंडेक्स। लेकिन अगर आप 10 सालों का डेटा देखते हैं, पिछले 10 सालों का अगर हम CAGR देखते हैं तो, तो एफएमसीजी इंडेक्स ने निफ्टी 50 के इंडेक्स को बीट किया है। तो लेकिन दोस्तों अगर आप इस फंड में, इस Etf में इन्वेस्ट करने के बारे में सोच रहे हैं तो आपको एक चीज ध्यान रखनी है कि किसी एक पर्टिकुलर सेक्टर में इन्वेस्ट करना काफी रिस्की होता है। तो अगर आप वेरी हाई रिस्क वाले इन्वेस्टर हैं तो ही आप ऐसे इंडेक्स में इन्वेस्ट करने का सोचें। और यहाँ पर ये इंडेक्स और भी ज्यादा रिस्की इसलिए भी हो जाता है क्योंकि यहाँ पर सिर्फ 15 कंपनीज हैं जिनमें आप इन्वेस्ट कर रहे हैं, जिसमें से भी 50% जो एलोकेशन है वो सिर्फ दो कंपनीज के ऊपर है। तो इन दो कंपनीज के अच्छे रिटर्न बहुत ज्यादा डिपेंडेंट हो जाता है इस इंडेक्स की रिटर्न के लिए। और रिटर्न के मामले में भी एफएमसीजी इंडेक्स कोई खास रिटर्न नहीं दे पा रहा है अगर मैं पिछले 5 सालों की बात करता हूं। तो इस फंड के Nfo में इन्वेस्ट करने से पहले आप इन सब चीजों का ख्याल जरूर रखें। मेरी तरफ से दोस्तों आज इस वीडियो पर बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।